Welcome to Diploma online classes. आज हम देखेंगे Engineering Drawing 2nd का चैप्टर नंबर 7 का पार्ट 2। इससे पहले हम लोगों ने चैप्टर नंबर 7 का पार्ट 1 कंप्लीट कर लिया है और ये चैप्टर नंबर 7 का पार्ट 2 लास्ट पार्ट है Engineering Drawing का। ठीक है, इससे पहले हम लोगों ने पूरा चैप्टर कंप्लीट कर लिया। चैप्टर 1 से लेकर के चैप्टर 7 तक सभी के एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन हम लोगों ने सॉल्व कर लिए हैं। ठीक है, इसके बाद जस्ट इसी के बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे Engineering Drawing 2nd का थियरी। ठीक है, थियरी को भी हम लोग चैप्टर वाइज ही करेंगे। ठीक है, थियरी को ही चैप्टर वाइज करेंगे। ठीक है, थियरी पढ़ने के बाद से हम लोग मैक्सिमम टाइप के Objective Question को सॉल्व कर पाएंगे, क्योंकि Engineering Drawing हम लोग करते क्या थे पहले कि केवल और केवल हम लोग का फोकस होता था Engineering Drawing को ड्रा कैसे किया जाता है। ठीक है, इस बार की फोकस नहीं होती थी कि Engineering Drawing में जो भी कॉन्सेप्ट हैं, ठीक है, जो भी थियरी है उसके पीछे हम लोग नहीं जाते थे। हम लोग बस ये सीखते थे कि ड्राइंग को ड्रा कैसे करना है। जो भी थियरी पढ़नी होती थी वो थियरी सब्जेक्ट में पढ़ते थे। ठीक है, लेकिन क्योंकि अब Objective Question बनने वाले हैं इससे, तो हम लोग को इस बात पर फोकस करना होगा कि थियरी क्या है। ठीक है, जब मैक्सिमम थियरी, सारे थियरी को हम लोग पढ़ लेंगे तो मैक्सिमम टाइप के Objective Question को हम लोग सॉल्व कर पाएंगे। इसके लिए जरूरी है कि हम लोग थियरी पार्ट्स को अच्छे से कवर करें, क्योंकि जो भी ऑब्जेक्टिव बनेंगे वो थियरी से ही बनने वाले हैं। ठीक है, इसके बाद जब थियरी भी समाप्त हो जाएगा उसके बाद जो है हम मिक्स टाइप के क्वेश्चन ले आएंगे, जिसमें सारे ही चैप्टर से क्वेश्चन पूछे गए होंगे। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और आज देखते हैं हम लोग लास्ट चैप्टर का लास्ट पार्ट। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 11 है। क्वेश्चन नंबर 11 में पूछा गया है फ्लेंज कपलिंग, मफ कपलिंग और संपीड़न कपलिंग के उदाहरण है। ठीक है, जो फ्लेंज कपलिंग है, मफ कपलिंग है और कंप्रेसिव कपलिंग किसके उदाहरण है ये पूछ रहा है। एग्जाम्पल में सॉरी ऑप्शन दे रखा है, ऑप्शन ए लचीली कपलिंग मतलब flexible coupling, option B rigid coupling यानी कठोर coupling, option C pin type coupling and option D उपयुक्त में से कोई नहीं, नन ऑफ दिस। तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा जो हमारा flange coupling, muff coupling and संपीड़न कपलिंग है, ये रिजिड कपलिंग है। ठीक है, यानी कि option B is the right answer. Okay, next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 में क्या पूछा गया है? लचीली कपलिंग का उपयोग शाफ्ट को जोड़ने के लिए किया जाता है। किस प्रकार के शाफ्ट को जोड़ने के लिए किया जाता है? ऑप्शन ने दिया है पूर्ण अक्षीय संयोजन में, ठीक है, इन परफेक्ट एक्सियल अलाइनमेंट, ठीक है, जब दोनों शाफ्ट के एक्सिस जो है एकदम सीध में हो, दूसरा ऑप्शन है अपूर्ण अक्षीय संयोजन, मतलब कि not in perfect axial alignment, ठीक है, देखिए परफेक्ट में अलाइनमेंट में ना हो। ऑप्शन सी ए और बी दोनों, एंड ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब क्या है? सही जवाब ये है, क्वेश्चन पूछ रहा है लचीली कपलिंग मतलब फ्लेक्सिबल कपलिंग का कब यूज किया जाता है? तो फ्लेक्सिबल कपलिंग का तभी यूज किया जाता है जब अलाइनमेंट एक सीध में ना हो, थोड़ा सा ऊपर नीचे हो तब यूज किया जाता है, यानी कि ऑप्शन बी यहाँ पे सही हो जाएगा। Option B is the right answer. Okay, next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में क्या पूछा गया है? मफ कपलिंग में खोखले कास्ट आयरन सिलेंडर का आंतरिक व्यास होता है। आंतरिक व्यास कितना होता है? जैसे खोखला जो हमारा जो मफ कपलिंग का सिलेंडर होता है उसका इंटरनल डायमीटर कितना होता है, ठीक है, ये पूछा जा रहा है। तो ऑप्शन दे रखा है more than the external diameter of two shaft. Option B मतलब कि दो शाफ्टों के बाहरी व्यास के बराबर जिनको जोड़ा जाना है। ऑप्शन बी दो शाफ्ट के बाहरी व्यास से कम, less than the external diameter of the two shaft. Option C दो शाफ्ट को बाहरी व्यास के बराबर equal to the external diameter of the two shaft. Option D उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है कि जो इसका इंटरनल डायमीटर है वो जो शाफ्ट जोड़ा जा रहा है उसके एक्सटर्नल डायमीटर के बराबर होगा, मतलब कि option C equal to the external diameter of the two shaft. Option C is the right answer. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में क्या पूछा गया है? मफ या बॉक्स कपलिंग में उपयोग की जाने वाली कुंजी होती है। कौन सी कुंजी होती है? ऑप्शन ए फेदर की, ऑप्शन बी टेंजेंट की, स्पर्शी की, ऑप्शन सी जीव हेड की एंड ऑप्शन डी सैडल की। इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी जीव हेड की यूज की जाती है। Option C is the right answer. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पूछा गया, शाफ्ट के सिरों को थोड़ी सी लंबाई में एक दूसरे से चढ़ा यानी ओवरलैप में लिया जाता है, ठीक है, किसमें ऐसा काम किया जाता है कि शाफ्टों को जोड़ने में एक दूसरे को ओवरलैपिंग की जाती है, ठीक है। ऑप्शन ए रखा है मफ बॉक्स कपलिंग में, मफ कपलिंग और बॉक्स कपलिंग में, ऑप्शन बी फ्लेंज कपलिंग में, ऑप्शन सी ओढ़व कपलिंग में एंड ऑप्शन डी आधा चढ़ाव मफ कपलिंग में, नहीं हाफ लैप मफ कपलिंग में। इसका सही जवाब क्या है? ऑप्शन डी, नाम से मालूम चल रहा है half lap muff coupling. Option D is the right answer. Next question, question number sixteen, sleeve या मफ कपलिंग का डिजाइन होता है।
ऑप्शन ए पतला सिलेंडर के लिए, थिन सिलेंडर के लिए, ऑप्शन बी थिक सिलेंडर के लिए, ऑप्शन सी सॉलिड सिलेंडर के लिए, ऑप्शन डी सॉलिड सॉफ्ट के लिए। ठीक है, सॉलिड सॉफ्ट या फिर हॉलो सॉफ्ट के लिए। ऑप्शन डी जो है हॉलो सॉफ्ट। इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है इसका डिजाइन हॉलो सॉफ्ट के लिए होता है, खोखली सॉफ्ट के लिए होता है। Option D is the right answer. Next question, question number 17। Question number 17 पूछा गया है कपलिंग में मफ और फ्लेंज की सामग्री क्या है? कपलिंग में मफ और फ्लेंज की सामग्री क्या होती है या फिर किस मटेरियल से वो बना होता है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। ऑप्शन में दिया गया है कास्ट आयरन, ऑप्शन बी दिया गया एल्यूमिनियम, ऑप्शन सी पीतल ब्रॉस, ऑप्शन डी सीसा लेड। ठीक है, तो इसका सही जवाब क्या है? कपलिंग किसका बना होता है या फिर फ्लेंज किसका बना होता है? तो बना था कास्ट आयरन का, ढलवा लोहे का। Option A is the right answer. Next question, question number 18, अर्ध चढ़ाव मफ कपलिंग में डैश कुंजी का प्रयोग किया जाता है या फिर किस कुंजी का प्रयोग किया जाता है अर्ध चढ़ाव मफ कपलिंग में? ऑप्शन ए दे रखा है जीव हेड की, ऑप्शन बी स्क्वायर हेड की, and option C hollow saddle की, एंड ऑप्शन डी फेदर की। इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है हॉलो सैडल की, खोखली सैडल की यूज की जाती है। Option C is the right answer. Okay, किसमें यूज की जाती है? अर्ध चढ़ाव जोड़ कपलिंग में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19, अर्ध चढ़ाव मफ कपलिंग में, मतलब कि हाफ लैप मफ कपलिंग में शाफ्ट के सिरों को डैश लंबाई को एक दूसरे के चढ़ाव यानी ओवरलैपिंग में लिया जाता है। मतलब शाफ्ट को जब ओवरलैप किया जाता है तो उसकी लंबाई कितनी रखी जाती है, ये पूछा गया है यहाँ पे। ठीक है, तो इसका सही जवाब क्या होगा? 0.8 डी। ठीक है, कितना? 0.8 डी, यहाँ पर भरा जाएगा 0.8 डी, इतना ओवरलैपिंग इसमें रखी जाती है। Option D is the right answer. Okay, next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 20, इसमें पूछा गया है संरक्षित फ्लेंज कपलिंग, मतलब कि प्रोटेक्टेड फ्लेंज कपलिंग में, में शोल्डर्स डैश की ढलाई का कार्य करते हैं, ढलाई का कार्य करते हैं। मतलब कि जो शोल्डर्स सुरक्षित फ्लेंज कपलिंग का क्या मतलब, प्रोटेक्टेड फ्लेंज कपलिंग जो उसका प्रोजेक्शन निकला होता है बाहर की तरफ, वो किसको ढकता है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है, किससे प्रोटेक्ट करता है। तो ऑप्शन ए देखा है बोल्ट हेड और नट, ऑप्शन सी है कीज, एंड ऑप्शन सी है फ्लेंज, ऑप्शन बी है की, एंड ऑप्शन सी है फ्लेंज, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ दीज। ठीक है, इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है बोल्ट हेड और नट हेड को कवर करते हैं। Option A is the right answer. Okay.
Next question, question number 21, एक फ्लेंज कपलिंग में कुंजी प्रेरित होती है डैश के आंतरिक पहलुओं से, ठीक है। इसका सही जवाब क्या होगा, पहले क्वेश्चन समझिए, क्वेश्चन क्या कर रहा है। एक फ्लेंज कपलिंग में कुंजी प्रेरित होती है, मतलब एक फ्लेंज कपलिंग जो कुंजी लगी होती है उसके अंदर डैश के आंतरिक पहलू यानी कि इंटरनल फेस से क्या होता है, इंटरनल, यहाँ डैश में क्या भरा जाएगा, कुंजी प्रेरित होती है सॉलिड शाफ्ट के आंतरिक पहलू इंटरनल फेस से, सॉकेट के इंटरनल फेस से, फ्लेंज के इंटरनल फेस से, तो यहाँ क्या भरा जा सकता है, यहाँ भरा जाएगा फ्लेंज, ठीक है। जो पावर का ट्रांसमीटर होता है किससे होगा, फ्लेंज से होगा, ठीक है। क्वेश्चन को समझने में आपको प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है, क्योंकि सिंपल नहीं लिखता है, अपनी व्यवहारिक भाषा ना लिख करके वो दूसरी भाषा का यूज करता है, तो ये समझने में दिक्कत होती है, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, option C, option C is the right answer. Okay okay, अब हम लोग देखेंगे सातवां चैप्टर हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है बहुत ही अच्छे तरीके से, ठीक है। इन वीडियो को अपने दोस्तों से जरूर शेयर करें ताकि वो भी अपनी पढ़ाई कंटिन्यू कर सकें। इसके बाद हम लोग देखेंगे थियरी, ठीक है। इसी के बाद हम लोग क्या करेंगे, थियरी पोर्शन को भी कंप्लीट करेंगे एडी के, और इसके बाद साथ साथ ही हम लोग क्या करेंगे, अप्लाइड मैकेनिक्स का भी ऑब्जेक्टिव अब हम लोग अप्लाइड मैकेनिक्स की भी ऑब्जेक्टिव को हम लोग स्टार्ट करेंगे। चैप्टर 2 तक हम लोग ने कंप्लीट कर लिया है, अब उसके आगे हम लोग कंटिन्यू करेंगे। ओके, तो वीडियो को शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ ताकि उनकी भी पढ़ाई जारी रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, वहाँ पर देखेंगे theory class. Okay, thank you.